Good morning student, myself Yogendra sir from Gyan Jyoti Public School. हम लोग पहले इस एक्सरसाइज के अंतर्गत जितने भी टॉपिक्स आने वाले थे उसके बारे में हम लोग पढ़ चुके हैं और उसी के सहायता से आज हम एक्सरसाइज को सॉल्व करेंगे। पहला एक्सरसाइज है 3.1 और क्वेश्चन नंबर 1 है which one of this a perfect number. तो परफेक्ट नंबर के बारे में हम लोग इसके ठीक पहले वाले वीडियो में पढ़े थे। परफेक्ट नंबर का, अ, कैसे करना होता है, इसमें हम लोग जो नंबर दिया रहता है उसको पहले फैक्टराइजेशन करेंगे और उसका एक बार फिर ट्वाइस करेंगे और दोनों का जो आंसर आएगा इक्वल होगा तो वो परफेक्ट नंबर कहलाता है। तो देखिए यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 1 का ए हल किया गया है। करे factors of 12 are 1 2 3 4 6 and 12। अब इन सारे फैक्टर्स को हम लोग ऐड करेंगे। यहाँ on adding these factors we get 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 6 plus 12 equal to 28। And यहाँ लिखा गया है sum of all factors of 12 equal to 28, यानी सारे फैक्टर्स को जोड़ने के बाद 28 आया है। अब उस नंबर का हम लोग ट्वाइस करेंगे। यहाँ लिखा गया ट्वाइस ऑफ 12, जो नंबर दिया है क्वेश्चन उसका ट्वाइस करेंगे, यानी 2 इंटू ट्वेल्व इक्वल टू 24। अब इसका है 28 और इसका आ गया आंसर 24, तो ये दोनों इक्वल है, दोनों इक्वल नहीं है। यहाँ हो गया 24, यहाँ 28, तो ये दोनों इक्वल तो है नहीं। तो लिखेंगे sum of all factors of 12 is not equal to twice of 12, therefore 12 is a no perfect number. अब इसी प्रकार इस क्वेश्चन नंबर 1 का जितना सारा है ए बी सी डी आप लोग हल करेंगे, इसी प्रकार से निकालेंगे और देखेंगे जब सम ऑफ फैक्टर्स जो आंसर होगा और ट्वाइस ऑफ नंबर जो होगा ये दोनों इक्वल रहेगा तो आपका परफेक्ट नंबर कहलाएगा, और जब नहीं रहेगा तो यह परफेक्ट नंबर नहीं होगा। यहाँ लिखा गया है 12 is a no perfect number, अगर दोनों इक्वल रहता तो ये परफेक्ट नंबर हो जाता है। ओके, अब नेक्स्ट क्वेश्चन है 2, Express each of the following even numbers as the sum of any two odd prime number. यानी इस क्वेश्चन को क्या करना है, हमको विस्तारित करना है, और वो भी किससे, इवन नंबर जो दिया गया है यहाँ twenty, eighty four, one hundred eighty and one hundred forty. इस इवन नंबर को दो ऐसे ऑड नंबर को ऐड करके लाना है जो इस इवन नहीं हो और केवल ऑड ही हो, और दो ही बार में आना चाहिए। जैसे यहाँ इसका फर्स्ट टू का ए नंबर का सॉल्यूशन किया गया है, यहाँ ट्वेंटी को किया गया है। सॉल्यूशन है the sum of any two odd prime number, यानी ऑड प्राइम का मतलब जो विषम हो और वो कटने वाला नहीं हो, यानी अभाज्य संख्या हो, उसी को ऑड प्राइम कहते हैं। यानी ट्वेंटी को ऑड प्राइम लिखा गया है सेवन प्लस थर्टीन, यानी सेवन ऑड है और यह प्राइम भी है, और थर्टीन भी ऑड है और यह भी प्राइम है। तो इस प्रकार seven plus thirteen is equal to twenty. इसी तरह से हम इस टू नंबर का सारा क्वेश्चन घर करेंगे। यहाँ ट्वेंटी एटी फोर है, वन हंड्रेड एटी है और वन हंड्रेड फोर्टी है। इन तीनों को आप लोग हल करेंगे। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन है three, find the greatest prime number between one and twenty. हमको ऐसा प्राइम नंबर लिखना है जो एक से और बीस के बीच में हो। एक और बीस यानी वन एंड ट्वेंटी के बीच में ऐसा प्राइम नंबर लिखना है जो सबसे बड़ा हो और इसके बीच का ही हो। तो प्राइम नंबर उसी को कहते हैं जो भाज्य नहीं हो। तो हम लोग बीस के ठीक पहले जो आता है वह उन्नीस होता है, अर्थात नाइनटीन। नाइनटीन एक क्या है, प्राइम नंबर है, और यह ऑड भी है, लेकिन इसमें केवल प्राइम ही पूछा है, इसलिए ग्रेटेस्ट प्राइम नंबर होगा नाइनटीन। इसका सॉल्यूशन यहाँ लिखा गया है, the greatest prime number between one and twenty is equal to nineteen, यानी नाइनटीन जो है एक और बीस के बीच का यह प्राइम नंबर है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है four, फोर क्वेश्चन कह रहा है what are twin prime number, यानी ट्विन प्राइम नंबर क्या है। Write all pair of twin prime number between twenty and sixty, यानी फर्स्ट हमको ट्विन प्राइम का डिफिनीशन करना है और फिर ट्विन प्राइम का नंबर लिखना है जो ट्वेंटी और सिक्सटी के बीच का हो, पेयर बताना है यानी जोड़ा में। तो ट्विन प्राइम आपको इसके पहले वाले वीडियो में लिख बताया गया है, आप लोग उससे कर लीजिएगा। और यहाँ पर ट्विन प्राइम नंबर बताना है तो पेयर में इसको यहाँ देखिए सोल्यूशन किया गया है ट्विन प्राइम नंबर्स, तो आप लोग इसको लिख लेंगे। एंड नेक्स्ट क्वेश्चन जो है पेयर लिखना, तो देखिए यहाँ all pair of twin prime numbers between twenty and sixty are, first है twenty nine comma thirty one, ये जो पेयर है इसके बीच में टू का डिफरेंस है, यानी थर्टी जो है एक कंपोजिट है और ये ट्विन प्राइम है, प्राइम नंबर हमको बताना है जोड़ा में। और नेक्स्ट है फोर्टी वन फोर्टी थ्री, यही एक दो पेयर ऐसा है जो ट्विन प्राइम नंबर है और इसके अतिरिक्त कोई भी नहीं है। अब इसके अतिरिक्त जो होगा वो डिविजिबल हो, जैसे थर्टी टू है, थर्टी थ्री होगा, ये सारा डिविजिबल है, लेकिन यह जो ट्वेंटी नाइन है यह किसी से डिवाइड नहीं होता है और थर्टी वन भी नहीं होता है, इसलिए यह पेयर जो है एक ट्विन प्राइम है। और फोर्टी वन भी किसी से डिवाइड नहीं होता है, फोर्टी थ्री भी नहीं, तो ये भी दोनों जो नंबर है ट्विन प्राइम का पेयर है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है फाइव, करे the number seventeen and thirty one, sorry thirteen and thirty one are pair number. यहाँ है the number यानी तेरह और इकतीस जो है यह प्राइम नंबर है। फिर कह रहे हैं both this number have the same digit, जैसे ये दोनों नंबर है सेम डिजिट है, जैसे वहाँ वन थ्री लिखा गया है तो यहाँ थ्री और वन लिया गया है, तो इन दोनों पेयर में क्या है सेम डिजिट है। वन थ्री से यह भी बना है और यह भी थ्री वन से, तो ये दोनों में सेम ही है। उसी प्रकार का हमको बोथ नंबर लेना है, सेम डिजिट होना चाहिए, और लिखा गया है यहाँ पर वन एंड थ्री जैसे इसमें लिखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहे हैं find such pair of prime number up to hundred. अब आपको नेक्स्ट प्राइम पेयर देना है जो हंड्रेड के बीच का हो। तो देखिए यहाँ पर पहला हम लोग का पेयर है करें all pair of prime number up to hundred of the same digit are, यानी हंड्रेड के बीच क्या होना चाहिए और सेम डिजिट। तो पहला हम लोग का मिलेगा वन सेवन यानी सेवनटीन, और इसका नेक्स्ट पेयर बनेगा सेवन वन यानी सेवेंटी वन, यानी यह पहला पेयर हुआ seventeen and seventy one. Second pair है thirty seven comma seventy three, यानी यह भी एक पेयर है सेम डिजिट, जैसे तो यहाँ थ्री और सेवन है तो यहाँ भी सेवन और थ्री का ही है। नेक्स्ट है एक और सेवन नाइन और फिर नाइन सेवन, ये जो दोनों पेयर है सेवन नाइन और नाइन सेवन, इन सभी में सेम डिजिट लिया गया है, यानी पहला जो हम लेंगे उसी से दूसरा भी बनाएंगे और वही नंबर लेंगे। तो देखिए ये जितना सारा है सब हंड्रेड के अंडर है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है करे write seven consecutive composite number between one and hundred such that there is no prime number between them. यानी आपको ऐसा सात लगातार कंसेक्यूटिव मतलब लगातार होता है, कंपोजिट मतलब भाज्य संख्या, और बिटवीन तो अंतर बीच का समझ रहे हैं, बिटवीन माने के बीच। तो सात ऐसे लगातार कंपोजिट नंबर लिखना है जो एक और सौ के बीच का हो, और उसमें that there is no prime, और उसके बीच कोई भी अभाज्य संख्या नहीं आनी चाहिए, यानी यहाँ no prime number between them, और उन दोनों के बीच में कोई प्राइम नंबर नहीं हो। तो लिखेंगे, अब देखेंगे यहाँ से शुरू से ही देखेंगे वन से लेकर बढ़ते जाएंगे, और ऐसा लिखना है जो भाज्य हो और उसके बीच में कोई भी अभाज्य संख्या नहीं आना चाहिए। तो पहला हम लोग का मिलेगा नाइन्टी, उसके बाद नाइन्टी वन, फिर ninety two, ninety three, ninety four, ninety five, ninety six, ये हम लोग का हो गया कितना, टोटल सेवन हुआ। इसी प्रकार से हम लोग, आप लोग बनाइएगा, जैसे यहाँ लिखा गया है write all composite number from seventeen to thirty eight. अब इसमें कंपोजिट ऑल लिखना है, सभी को लिखना है, सत्रह के बाद और अड़तीस के पहले तक, अड़तीस तक। तो आप लोग लिखिएगा। और एट नंबर भी आप लोग बनाइएगा। यहाँ क्वेश्चन है, देख लीजिए, which of the following pair of numbers are co prime number, यानी ऐसा प्राइम नंबर होना चाहिए जो को प्राइम सह अभाज्य संख्या, इसके बीच में एक ही कोई कॉमन हो, कॉमन फैक्टर अगर फैक्टराइजेशन करेंगे तो उसमें कॉमन केवल एक ही हो, एक यानी वन जो होगा वही को प्राइम होता है। तो अब इसमें आप फैक्टराइजेशन करिएगा, देख लीजिएगा किसका किसका केवल वन कॉमन हो रहा है, वही आपका को प्राइम नंबर कहलाएगा, बाकी जो होगा वो कोई इसमें से नहीं रहेगा। तो हल करिएगा, देखिएगा पहला होगा या बी होगा या सी होगा या डी होगा। इस पेयर, इन सारे क्वेश्चन के पेयर में आप प्राइम फैक्टराइजेशन करिएगा और फिर उसमें कॉमन करिएगा, केवल वन होगा तो सही है, नहीं तो आपका वह को प्राइम नंबर नहीं होगा। Okay, thanks.